किसानों को रोकने के लिए पूरी तरह से, यानी कि इधर बात की जाए, मैं खड़ा हूं इस समय हरियाणा पंजाब के बॉर्डर पर, टिक्कर बॉर्डर। मेरे सामने आप देख सकते हैं ये पंजाब का बॉर्डर है और मैं हरियाणा की तरफ हूं, यानी कि पंजाब बिल्कुल सामने मेरे आप देख सकते हैं टिक्कर बॉर्डर का पंजाब है। यहाँ से किसानों को रोकने के लिए पूरी तरह से पुलिस तैयार है। आप दूसरी तरफ देख सकते हैं पुलिस का अमला तैयार है और यहाँ पर बड़े-बड़े कहा जा सकता है कि जो बड़े-बड़े बंदरगाह होते हैं उनके पास जिस तरह से ये पत्थर रखे जाते हैं बड़े-बड़े, यानी कि वो लाए गए हैं, स्पेशल क्रेन रखी गई है, रोड रोलर यहाँ पर तैयार है, पुलिस का अमला तैयार है किसानों को रोकने के लिए। और पुलिस द्वारा एडवाइजरी भी जारी की गई है और बाकायदा कहा गया है कि अगर आपको जीटी रोड से निकलना है, पंजाब जाना है या दिल्ली जाना है, जो पुलिस विभाग ने डीजीपी शत्रुजीत कपूर ने बाकायदा कहा है कि जो पुलिस ने एडवाइजरी जारी की है उसके अनुसार ही आप घर से बाहर निकलें, अन्यथा आप घर से बाहर ना निकलें, क्योंकि पुलिस के लिए जहां चुनौती बुरा बून काम है ये, क्योंकि लगातार पुलिस एडवाइजरी जारी कर रही है और पंजाब जाने वाले तमाम बॉर्डर्स को सील कर दिया गया है। और कल से जो होम सेक्रेटरी ने दावा किया है और बाकायदा एक नोटिफिकेशन जारी किया है कि तीन दिन के लिए इंटरनेट सेवाएं बंद की जाएंगी। कुरुक्षेत्र, करनाल, अंबाला, इन जिलों में इंटरनेट सेवाएं भी बंद की जा रही हैं। हालांकि डीसी कुरुक्षेत्र ने बाकायदा एक नोटिफिकेशन जारी किया है और धारा एक सौ चौवालीस भी लगाई है कि पाँच से ज़्यादा लोग इकट्ठे ना हो पाएँ। तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरी तरह से रोकने के लिए पुलिस तैनात है। पुलिस के लिए चुनौती बड़ा पूर्ण कार्य है और News18 उस जगह का जायजा ले रहा है। News18 आपको दिखा रहा है कि ये बिल्कुल टिक्कर बॉर्डर है, यहाँ से सामने से बिल्कुल पंजाब है और मैं इस समय हरियाणा की तरफ तैनात हूँ और पंजाब से होते हुए किसान यहाँ पर आएंगे, उनको रोकने के लिए पुलिस ने पूरी तैयारी की है, क्योंकि किसानों का कहना है कि वो हर हाल में दिल्ली कूच करेंगे और कुछ किसान पुलिस को और प्रशासन को चकमा देकर निकल भी रहे हैं और छोटी-छोटी टोलियों में किसान लगातार पहुंच भी रहे हैं। कहीं ना कहीं किसान लगातार पुलिस को चकमा देकर अपने स्थान की ओर निकल रहे हैं और लगातार किसान कह रहे हैं कि हम हर हाल में दिल्ली पहुंचेंगे और दिल्ली कूच हमारा जारी रहेगा। अभी देखने वाला वक्त बताएगा क्या तेरह तारीख को, यानी कि जो तेरह फरवरी की कॉल की गई है, लगातार किसान दिल्ली पहुंचते हैं या नहीं, या किस पुलिस किसानों को उनके बॉर्डर पर ही रोक लेगी। अशोक यादव, News18, Haryana Punjab बॉर्डर। किसानों को रोकने के लिए पूरी तरह से, यानी कि इधर बात की जाए, मैं खड़ा हूं इस समय हरियाणा पंजाब के बॉर्डर पर, टिक्कर बॉर्डर। मेरे सामने आप देख सकते हैं ये पंजाब का बॉर्डर है और मैं हरियाणा की तरफ हूं, यानी कि पंजाब बिल्कुल सामने मेरे आप देख सकते हैं टिक्कर बॉर्डर का पंजाब है। यहाँ से किसानों को रोकने के लिए पूरी तरह से पुलिस तैयार है। आप दूसरी तरफ देख सकते हैं पुलिस का अमला तैयार है और यहाँ पर बड़े-बड़े कहा जा सकता है कि जो बड़े-बड़े बंदरगाह होते हैं उनके पास जिस तरह से ये पत्थर रखे जाते हैं बड़े-बड़े, यानी कि वो लाए गए हैं, स्पेशल क्रेन रखी गई है, रोड रोलर यहाँ पर तैयार है, पुलिस का अमला तैयार है किसानों को रोकने के लिए। और पुलिस द्वारा एडवाइजरी भी जारी की गई है और बाकायदा कहा गया है कि अगर आपको जीटी रोड से निकलना है, पंजाब जाना है या दिल्ली जाना है, जो पुलिस विभाग ने डीजीपी शत्रुजीत कपूर ने बाकायदा कहा है कि जो पुलिस ने एडवाइजरी जारी की है उसके अनुसार ही आप घर से बाहर निकलें, अन्यथा आप घर से बाहर ना निकलें, क्योंकि पुलिस के लिए जहां चुनौती बुरा बून काम है ये, क्योंकि लगातार पुलिस एडवाइजरी जारी कर रही है और पंजाब जाने वाले तमाम बॉर्डर्स को सील कर दिया गया है। और कल से जो होम सेक्रेटरी ने दावा किया है और बाकायदा एक नोटिफिकेशन जारी किया है कि तीन दिन के लिए इंटरनेट सेवाएं बंद की जाएंगी। कुरुक्षेत्र, करनाल, अंबाला इन जिलों में इंटरनेट सेवाएं भी बंद की जा रही हैं। हालांकि डीसी कुरुक्षेत्र ने बाकायदा एक नोटिफिकेशन जारी किया है और धारा 144 भी लगाई है कि पाँच से ज़्यादा लोग इकट्ठे ना हो पाएँ। तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरी तरह से रोकने के लिए पुलिस तैनात है। पुलिस के लिए चुनौती बड़ा पूर्ण कार्य है और News18 उस जगह का जायजा ले रहा है। News18 आपको दिखा रहा है कि ये बिल्कुल ट्यूकर बॉर्डर है, यहाँ से सामने से बिल्कुल पंजाब है और मैं इस समय हरियाणा की तरफ तैनात हूँ और पंजाब से होते हुए किसान यहाँ पर आएंगे, उनको रोकने के लिए पुलिस ने पूरी तैयारी की है, क्योंकि किसानों का कहना है कि वो हर हाल में दिल्ली कूच करेंगे और कुछ किसान पुलिस को और प्रशासन को चकमा देकर निकल भी रहे हैं और छोटी-छोटी टोलियों में किसान लगातार पहुंच भी रहे हैं। कहीं ना कहीं किसान लगातार पुलिस को चकमा देकर अपने स्थान की ओर निकल रहे हैं और लगातार किसान कह रहे हैं कि हम हर हाल में दिल्ली पहुंचेंगे और दिल्ली कूच हमारा जारी रहेगा। अभी देखने वाला वक्त बताएगा क्या तेरह तारीख को यानी कि जो तेरह फरवरी की कॉल की गई है, लगातार किसान दिल्ली पहुंचते हैं या नहीं, या किस पुलिस किसानों को उनके बॉर्डर पर ही रोक लेगी। Ashok Yadav, news 18, Haryana Punjab border.